Hello friends, welcome back to my channel Golu ki saoji rasoi. आज हम बनाने वाले हैं gawar ki phalli, लेकिन नए तरीके से, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाना भी एकदम आसान ही है। तो चलो बनाते हैं। मैंने यहाँ पे ली हुई है आधा किलो gawar ki phalli. इसका सिर्फ पीछे का डंडाल निकाला हुआ है और सामने से जैसे है वैसे ही है। इसको मैंने धो के रख दिया है। एक कढ़ाई में अब मैं तेल डालने वाली हूँ। इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच तेल। इसको तड़का देंगे जीरे का। जीरा जब तड़क जाएगा तब इसमें डाल देंगे तीन चार लहसुन की कलियाँ। लहसुन अच्छे से पक जाए उसके बाद हम इसमें डाल देंगे वो धुली हुई फल्ली। ये फल्ली को मैंने तोड़ा नहीं है, ये ऐसे ही बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है इसकी। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर गावरानी फल्ली है तो ये सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है। यह अब मिक्स हो गया है। अब हम इनको पाँच मिनट तक के ढक के रख देंगे। पाँच मिनट के बाद इसमें डाल देंगे अदरक, लहसुन और धनिए की पेस्ट। दो चम्मच अदरक, लहसुन और धनिए की पेस्ट मैंने इसमें डाल दी है। अब इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि वो पेस्ट पूरे फल्ली को अच्छे से लग जाए। इसको भी अभी ढक के पाँच मिनट तक के पकने देंगे। ये देखो, ये हमारी पेस्ट जो हमने डाली थी वो भी पक चुकी है, ब्राउनिश कलर आ चुका है। ये देखो, ये अच्छे से हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, थोड़ी सी हल्दी और स्वादानुसार नमक। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अच्छे से मिक्स करना है ताकि पूरी फल्ली में वो लाल मिर्च और नमक अच्छे से लग जाए। उसके बाद इसको ढक के फिर से पाँच सात मिनट तक के वैसे ही पकने देंगे। ये देखो, ये फल्ली पूरी इसमें मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें डालने वाले हैं दही। तो इसमें अब हम डालेंगे एक चम्मच दही और आधा चम्मच शक्कर। इससे इसकी टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसको भी अभी हम पाँच मिनट तक के पकने देंगे। देखो, पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारी फल्ली भी लगभग पक ही चुकी है। लेकिन अगर हमें इसमें ग्रेवी करनी है तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। अगर नहीं करनी है तो और पाँच मिनट इसको पकाएंगे और गैस बंद कर देंगे। अभी मुझे इसमें करनी है ग्रेवी, तो मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी। पानी डालने के बाद इसको पाँच सात मिनट तक के पकने देंगे। ये देखो, ये बन गई हमारी फल्ली की सब्जी। अब इसमें डाल देंगे हम ऊपर से गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद इसको दो मिनट तक के पकने देंगे। बहुत ही टेस्टी सब्जी लगती है। बस पक गई हमारी gawar ki phalli. ऐसी फल्ली हमारे यहाँ सभी को बहुत पसंद आती है और हम ज़्यादातर ऐसे ही फल्ली बनाते हैं, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। ये देखो, ये बन गई हमारी gawar ki phalli. मस्त दिख रही है। इसकी जो फल्ली है वो भी अच्छे से पक चुकी है। तो आप भी इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। Thank you.